हलो गाइस विल्कम बैक टू माई चैनल फ्रेंज आज हम देखेंगे इस तरह की स्थाड़ी में फॉल्क इस तरह से लगाएं देखें इसमें आप देख सकते हो कितना बारिकी से यहां इस्टोन लगा हुआ है देख सकते हो यहां बस सिलाई मसीन तो बिल्कुल भी नहीं चले तो इसमें फाल लगाएंगे सबसे आसान तरीका बताएंगे तो यहां हम देख सकते हैं कि रिविश्वी टेप है हम और यूज करेंगे ठीक है तो इसे किस तरह से यूज करना है चले देखते हैं तो सबसे पहले देखिए इसको फोल्ड किये हैं उसको ओपन कर लेते हैं हम तो परुफोर हम रहflнуть अब हम इसके औपर ही रखेंगे रिमिश्वह प्राप को कौनर में जहान गेब दिये रहता है वहाँ हमने फोल्ड कर लिया है पहले से अब उसके ऊपर हमें रखना है इस तरह से में कौनर पे रखना है रिमिश्विह प्राप को ठीक है तो यहां हमने रखा फिर हम उसके उपर रखेंगे फॉल को फॉल वाला फेबरिक है उसको उसके उपर रखेंगे इस तरह से हम इसको जमाएंगे और फिर रखेंगे और इशी के उपर हमें प्रेश लगानी है तो इसे भी देख लेते हैं प्रेश लगा के तो इस तरह से प्रेश लगाया इसे और इसी तरह से आगे भी हम इसको कम्प्लीट करते जाएंगे इस तरह से रखना है फिर और फिर हम इसमें इस तरह से प्रॉपर रखना है फाल को और फिर लगानी है इसमें प्रेश इस तरह से प्रॉपर रखते जाना है फिर प्रेस लगाने जाना है इस तरह से में प्रेस लगाया अब आप देख सकते हूं कि निकलेगा भी नहीं यूकि प्रेस अच्छे से करना पड़ेगा और इस तरह से बिल्कुल जम गया है देखिए इस तरह से अब निकाल के देख से तो नहीं निकलेगा इस तरह से बहुत ही अच्छी और फ्रेसिंग के साथ यहां पर हमने फॉल को अटेच किया है और देखिए उपर भी हम उपर हमें तुर्पाई करना पड़ता है तो वहां हम ईए से उपर को रखेंगे फिर हम अटेज कर लेंगे इस तरह से रखना है फॉल के उपर और फिर पलट लेना है और हमों यह देखिए हैर तो आधर हम्हे उप्रास्ट और तरह औक अदगे इस तरीका हम उपिए हैं इस तरह से और प्रेश लगाना है प्रेश लगाते जाना है अब आप देख सकते हो कि इतना फिनीसिंग के साथ लगा है और इधर भी देख सकते हो प्लट के देखे यहां तो निकलेगा नहीं अब इधर भी देख सकते हो देखे इस तरह से और देखिए पलटेंगे फिर देख सकते हैं इसी फिनीसिंग देखिए कि इतना प्यारा लग रहा है बहुत अच्छी सी फिनीसिंग के साथ हमने इसमें फॉल लगाया है अब चाहे तो इसे तुर्पाई भी कर सकते हो तुर्पाई आप इस सब कंप्लीट करने के बाद तुर्पाई कर सकते हैं ताकि यह कभी भी आपको निकलने का डर ही न रहें वीडियो अच्छे लगी तो व